और हम भी तो हैं और तुम भी तो हो।
हेलो, तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम Rashmi Rawat और आप सभी का है बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। आज है 20 अक्टूबर और अभी भी मेरी दिवाली की सफाई चल रही है। अभी मैंने जस्ट इधर स्टोर रूम है मेरा, वो आपको अलमारी वगैरह दिख रही होंगी, वहाँ पर सफाई की थी। कल भी कुछ मैंने सारे कपड़े वगैरह सेट किए थे। दो अलमारी है यहाँ पर, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो, एक अलमारी इधर है और ड्रेसिंग शीशा भी मेरा यहीं पर रहता है और एक अलमारी वहाँ है और कुछ सामान जैसे ऊपर रखा होता है तो वो सारा मैंने ऊपर ये स्टोर रूम वगैरह जो भी था कल मैंने ये साफ़ किया। इधर से भी कुछ मतलब जो भी एक्स्ट्रा सामान होता है ना तो यहाँ पर रहता है। और काफ़ी कुछ सफाई यहाँ के स्टोर की हो चुकी है और अब कमरे की करनी है और बाहर के कमरों की मतलब जितनी भी रह गई है। पर्दे यहाँ पर से पर्दा निकाल लिया, जो यहाँ पर पर्दा रहता है ना वो निकाल लिया है। और यहाँ पर जो भी सारा सामान रखा है ये सब मैं निकाल के अब cleaning करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स मेरी cleaning स्टार्ट हो चुकी है। उससे पहले मैंने सबसे पहले फेस पे दुपट्टा बांधा क्योंकि मुझे डस्ट से ना एलर्जी हो जाती है, छींकें आने लग जाती हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। पिछली बार भी जब की थी cleaning तो उसके बाद बहुत ज़्यादा बुरा हाल हो गया था। तो ऐसे ही हो जाता है। ये देखो आदि की मस्ती, और आदि मतलब कैमरे के आगे आके ना कभी हिलाया जा रहा था उसे, खूब सारी मस्ती कर रहा था। तो मैंने जब वीडियो एडिट करने के लिए मैं बैठी थी तभी मैंने देखा था, क्योंकि उस टाइम तो बिल्कुल काम पर ही ध्यान होता है, वो बोलता भी रहता है फिर ध्यान नहीं देती मैं।
और तुम भी तो हो, हम भी तो हैं और तुम भी तो हो। और हम भी तो हैं और तुम भी तो हो। मैं जीता हूँ, मैं जीता हूँ, मैं जीता हूँ।
तभी आपने सुन लिया होगा उसकी मस्ती। और उसके बाद भी वो काफ़ी कुछ बोले जा रहा था, मतलब जो कि मतलब कभी क्लियर था नहीं इतना, तो मैंने वो हटा दिया। और वो मेरे पास आ रहा था कि मम्मी मैं भी करूँगा ऊपर से, मतलब देखने के लिए यहाँ पर से देखो चढ़ के आ गया, मैं भी करूँगा, कुछ ना कुछ बोलते रहता है। और उसकी बातें बहुत ही क्यूट होती है, अच्छी लगती हैं।
हेलो फ्रेंड्स, टिप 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 टिप, और हम भी तो हैं।
तो मैं यहाँ पर मैंने स्लैब वगैरह साफ़ की, उसमें जो भी सामान था और जो भी मतलब कागज़ ऐसे ही पड़े होते हैं ना एक्स्ट्रा जो यूज़ के नहीं थी, तो मैं इनको रावत जी को पूछते हुए उनको फेंकती जा रही थी। मैंने कहा अगर आपके काम के हैं तो देख लो, और नहीं है तो इनको फेंक देते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है, मतलब जो भी है। तो उन्होंने कहा चलो मैं एसी की सफाई मैं कर लेता हूँ। तो एसी का उन्होंने क्लीन कर लिया था और ये दरवाजे के पर्दे वगैरह निकाल दिए थे, तो बाकी की डस्टिंग मैंने की थी। और उसके बाद उन्होंने कहा कि तुम यहाँ पे कर लो, मैं बाहर जाली का कर लेता हूँ, क्योंकि जाली में ना बहुत ज़्यादा धूल जम जाती है, करते ही रहते हैं पर फिर भी वो ज़्यादा ही जमती है, क्योंकि उसमें ग्रिल भी है तो अच्छे से हो नहीं पाता। और यहाँ पर आदि भी मेरे साथ लगा ही हुआ था, तो यहाँ पर मैं पूरा दीवार वगैरह अच्छे से झाड़ पोंछ करके यहाँ पर मैंने सारी बेडशीट हटा ली थी। तो मैंने कुशन कवर वगैरह निकाल लिए थे। और उसके बाद जो तकिया है ना, तो वो मैं क्या करूँगी, इनको सबको मैं धूप में रख लूँगी। गद्दा तो ये उठता नहीं है और वैसे भी मतलब बहुत ज़्यादा भारी है ये, और सिंगल ही है ना, डबल वाला नहीं है, सिंगल वाला है, तो बहुत भारी हो जाता है। और जो भी बेडशीट और पर्दे मैंने निकाले हैं तो मैं सबको सर्फ में भिगा के आ गई थी। और उसके बाद यहाँ पर मैं झाड़ू लगा रही थी। झाड़ू वगैरह लगाने के बाद मैंने ये टेबल साफ़ करने लगी थी। टेबल का जो शीशा होता है ना, वो मैंने साफ़ किया था अच्छे से, कॉलिन से अच्छे से साफ़ हो जाता है। और आदि इन पत्थरों के साथ खेलने लग गया था, कह रहा था मेरे पत्थर हैं ये। फिर जब मैंने शीशा वगैरह साफ़ किया तो मैंने कहा रहने दो बेटा, तो वो मतलब क्या करता है कि मान भी जाता है, तो मतलब ये नहीं करता कि जिद रोने लगे कि मुझे चाहिए ही चाहिए ये, तो मान जाता है अगर कि तुम्हारी चीज़ नहीं है तो मान जाता है वो। और उसके बाद मैं दूसरे कमरे में आ गई थी, तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि ये स्लेब के कवर वगैरह निकाले और इनको मैंने सर्फ में भिगा दिया था। और उसके बाद मैंने ये झाड़ू झूड़ू करके सारी डस्टिंग की और जो पंखे वगैरह थे ना तो वो रावत जी ने साफ़ कर लिए थे।
1, 2, 3.
और उसके बाद मैं यहाँ पर अलमारी को खिसका रही थी, क्योंकि इस अलमारी के पीछे ना धूल वगैरह हो जाता है, वैसे कभी कभी खिसका पाती हूँ ना और झाड़ू भी नहीं जाता वहाँ पर।
Please. Mommy.
तो रावत जी भी अपने काम में बिजी थे, तो मैं अपने आप ही खिसका रही थी। काफ़ी भारी है तो थोड़ा खिसकाने में मुश्किल हो रही थी। और उसके नीचे काफ़ी मतलब कूड़ा इकट्ठा हो गया था, तो वो मैंने झाड़ू से साफ़ किया। और उसके पीछे खिड़की भी है तो वो खुल नहीं पाती है, तो मैंने इसे अच्छे से आगे किया। और उसके बाद खिड़की खोल के खिड़की की भी सफाई की, उसमें जो मतलब धूल वगैरह हो ही जाती है ना, और क्योंकि यहाँ पर तो धूल भी बहुत उड़ती है, तो जो ब्रश होता है ना, पेंट ब्रश पुताई करने वाला, तो उससे मैं साफ़ कर रही थी। उससे क्या होता है कि जाली अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो पहले उससे किया मैंने और उसके बाद मैंने कपड़े से किया साफ़, तो अच्छे से ये भी साफ़ हो गया था। और उसके बाद मेरा झाड़ू पोछा वगैरह होएगा। अकेले करना तो बहुत मुश्किल हो जाता है, पर जब रावत जी भी साथ में कर रहे थे तो बहुत आसानी से हो जाता है, क्योंकि जब मिलजुल कर हम कोई काम करते हैं ना तो एक तरफ कोई कर लेता है, दूसरी तरफ कोई, तो हो जाता है, मतलब अकेले के लिए मुश्किल हो जाता है। तो मैंने क्या किया था कि मैं जैसे सफाई भी करी थी ना, तो साथ के साथ मैंने दाल वगैरह उबालने के लिए रख ली थी, तो इस कारण मेरा मतलब साथ के साथ खाना भी बन गया था। नहीं तो क्या होता है कि काम करते करते भूख भी लग जाती है, तो खाना भी बन ही गया था। और अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि जो स्विच वगैरह काफ़ी पुराने होते हैं, गंदे रहते हैं ना, तो उनको कैसे साफ़ करें।
तो ये काफ़ी गंदा हो रखा था, तो इसको सबसे पहले साफ़ कपड़े से साफ़ कर लेना है, मतलब जो ऊपर से इसके धूल वगैरह जमी हुई ना वो साफ़ कर लेना है। उसके बाद ये मैंने टूथपेस्ट ले लिया है और इसको मैंने अच्छे से इसमें फैला लिया है, रगड़ लिया है। अगर आपका मतलब जितना गंदा है उस हिसाब से आप अच्छे से ब्रश से चारों तरफ लगा लिया था इस पर अच्छे से, ये देखिए। और उसके बाद इसे मैंने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। इसे दोबारा मैंने इसे अच्छे से रगड़ा ब्रश से, तो ये देखिए बिल्कुल साफ़ होता जा रहा है ना, जो भी मतलब इसमें जमा हो रखा था गंदगी तो वो बिल्कुल साफ़ हो गई है। और उसके बाद मैंने इसे साफ़ कपड़े से फिर दोबारा साफ़ कर लिया है, तो बिल्कुल अच्छे से चमक गया है ये। और जब भी बिजली का आप कोई साफ़ करते हो ना तो उस टाइम ध्यान रखें कि मेन स्विच बंद कर दें और पैरों में रबड़ वाली चप्पल ज़रूर पहन लें।
ना पर मैम कपड़े धो रही है अब ना पर ये इनके कपड़े ऊपर
इतने कपड़े पड़े ना।
लोटेशन पता करी है मैंने।
तो मैंने पर्दे वगैरह बेडशीट वगैरह सब धो ली थी, तो उसके बाद ये सूख चुके थे, क्योंकि पर्दे ये वाले ना जल्दी सूख जाते हैं, हवा भी चल रही थी आज काफ़ी, तो सूख गए थे। उसके बाद मैंने ये पर्दे दोबारा से लगा लिए हैं और बेडशीट वगैरह सब बिछा ली है। तो फ्रेंड्स आज की मेरी काफ़ी cleaning हो गई है और शाम हो गई है मुझे cleaning करते करते, पर्दे वगैरह धोए, बेडशीट वगैरह। आपने छोटी सी अभी क्लिप देखी होगी जो आधी नहीं बनाई थी, तो बहुत ज़्यादा कपड़े हो गए थे धोने के लिए भी। और मतलब काफ़ी रावत जी ने हेल्प की मेरी, तभी ज़्यादा हो पाया। और अभी भी cleaning बाकी है क्योंकि वो ख़त्म नहीं होती है, वो तो होती रहेगी डेली। पर आप काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, हल्का लग रहा है घर, क्योंकि जब हम कोई एक्स्ट्रा सामान निकाल लेते हैं ना तो ऐसे महसूस होता है हमको कि मतलब जैसे मतलब घर ना हल्का सा हो गया है। तो आपको भी ऐसा ही फील होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और काफ़ी वीडियो मतलब काफ़ी क्लिप्स मैं आपके साथ शेयर भी नहीं कर पाई क्योंकि शूट नहीं कर पाते, क्योंकि ये होता है कि काम बहुत ज़्यादा हो जाता है और कैमरा सेट करने में ही काफ़ी काम चला मतलब टाइम चला जाता है। तो इससे अच्छा ये होता है कि हम तब तक फटाफट निकालें इसे, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। और इस ब्लॉग का मैं यहीं पर एंड करने जा रही हूँ। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।